एक सो चालीस करोड भारतियों की ओर से आप सभी को मेरा नमस्कार आज सबसे पहले मैं आप सभी का आभायर व्यक्त करूँगा मेरे द्वारा उठाए गए क्लाइमेट जस्तिस, क्लाइमेट फाइनांस और ग्रीन क्रेडिट जैसे विश्वयों को आपने निरंतर समर्थन दिया है हम सभी के प्रयासों से ये विश्वास बड़ा है कि विश्व कल्यान के लिए सबके हितों की सुरक्षा आवश्चक है सबकी भागीदारी आवश्चक है फ्रेंड्स आज भारत में एकोलोजी और एकोनामी के उत्तम संतुलंद का उधारण विश्व के सामने रखा है भारत में विश्व की 17 परसेंट आबादी होने के बाउजू विश्व की 17 परसेंट आबादी होने के बाउजू ग्लोबल कार्बन एमिशन्स में हमारी हिस्सेदारी अउनली 4 परसेंट से भी कम है भारत विश्व की उनकुछ एकोनामीज में से एक है जो एंडिसी टार्गेट्स को पुरा करने की राह पर है एमिशन्स इंटेंसिटी संबंदी टार्गेट्स को हमने 11 साल पहले ही हासिल कर लिया है नौन फोसिल फ्यूल टार्गेट्स को हम निरधारी समय से 9 साल पहले ही प्राप्त कर चुके हैं और भारत ने इतने पर ही नहीं रुके हैं हमारा लक्ष ट्वेंटी थर्टी तक एमिशन्स इंटेंसिपाई को 45 परसेंट घटाना है हमने ताय किया है कि नौन फोसिल फ्यूल का शेर हम बढ़ा कर 50 परसेंट करेंगे और हम 2070 तक नेट जीरो के लक्षी तरफ भी बढ़ते रहेंगे फ्रेंट्स भारत ने अपनी जी ट्वेंटी प्रसेडेंसी में वन अर्थ वन फैमिली वन फूचर की भावना के साथ क्लाइमेट के विशे को निरंतर महत्म दिया है सस्टेनेबल फ्यूचर के लिए हमने मिलकर ग्रीन डेवलप्मेंट पैक पर सहमती बनाई हमने लाइफस्टाइल पर सस्टेनेबल डेवलप्मेंट के सिधान ताय किये हमने बैस्विक स्तर पर रिन्यूवल एनरजी को तीन गुना करने की प्रतिबद्दता जताई भारत ने आल्टरनेट फ्यूचर के लिए हाइड्रोजन के क्षेत्रों को बढ़ावा दिया और ग्लोबल बायो फ्यूचर एलाइंस भी लॉंच किया हम मिलकर इस नतीजे पर पहुँचे कि क्लाइमेट फाइनांस कमिट्मेंट को बिलियन से बढ़ा कर कई ट्रिलियन तक ले जाने की आवशक्ता है साथियों ग्लासगो में भारत में आईलेंड स्टेट्स के लिए इंफ्राट्रेक्टर रेजिलियन इनिशेटिव की शुरुआत की थी भारत तेरा देशों में इससे जुड़े प्रोजेट्स तेजी से आगे भणा रहा है ग्लासगो में ही मैंने मिशन लाइफ लाइफ स्टाइल फॉर एंवार्मेंट का वीजन आपके सामने रखा था इंटरनेशनल एनरजी एजन्सी की स्टड़ी कहती है कि इस एप्रोज से हम 2030 तक प्रती वर्ष टू बिलियन टन कार्बन एमिशन कम कर सकते आज मैं इस फर्म से एक और प्रो प्लैनेट प्रो एक्टिव और प्रोजिटिव इनिसिटिव का आवान कर रहा हूं यह है ग्रीन क्रेडिट इनिसिटिव यह कार्बन क्रेडिट की कॉमर्शल मानतिक्ता से आगे बढ़कर जन्भागीदारी से कार्बन सिंख बनाने का अभ्यान है मैं उमीद करता हूँ कि आप सब इस से जरूर जुडेंगे साथियों पिछली शताब्दी की गल्तियों को सुधारने के लिए हमारे पास बहुत जादा समय नहीं है मानव जाती के एक छोटे हिस्से ने प्रकृती का अंधा दुन्द दोहन किया लेकिन इसकी कीमत पूरी मानवता को चुकानी पड़ रही है विशेश कर ग्लोबल साउथ के निवाशियों को सिर्फ मेरा भला हो यह सोच दुनिया को एक अंधेरे की तरफ ले जाएगी इस हॉल में बठा प्रतेग व्यक्ति प्रतेग राष्टाद्यक्ष बहुत बड़ी जिम्मेजरी के साथ यहां आया है हम मैंसे सभी को अपने दाइत्वन निभाने ही होंगे पूरी दुनिया आज हमें देख रही है इस धर्ती का भविश्य हमें देख रहा है हमें सफल होना ही होगा हमें संकल्प लेना होगा कि हर देश अपने लिए जो क्लाइमेट टाइर गेट ताय कर रहा है जो कमिट्मेंट कर रहा है वो पूरा करकर ही दिखाएगा हमें संकल्प लेना होगा कि हम मिलकर काम करेंगे एक दुसरे का सयोग करेंगे साथ देंगे हमें ग्लोबल कार्बन बजेट में सभी विकासिल देशों को उचीत शेर देना होगा we have to be more balanced हमें ये संकल्प लेना होगा कि adoption, mitigation, climate finance, technology, loss and damage इन सब पर संतुलन बनाते हुए आगे बढ़ें we have to be ambitious हमें संकल्प लेना होगा कि energy transition just हो inclusive हो, equitable हो we have to be innovative हमें ये संकल्प लेना होगा कि innovative technology का लगाता विकास करें अपने स्वार्थ से उपर उठ कर दूसरे देशों को technology transfer करें clean energy supply chain को ससक्त करें friends, भारत UN framework for climate change process के प्रति प्रतिबद्ध है इसलिए आज मैं इस मंच से 2028 में COP 33 2028 में COP 33 समिट को भारत में होस करने का प्रस्ताव भी रखता हूं मुझे आशा है कि आने वाले बारा दिनों में global stock take की समिक्षा से हमें सुरक्षित और उज्वल भविश का रास्ता मिलेगा कल loss and damage fund को operationalize करने का जो निर्णे लिया गया है उससे हम सभी की उमीद और बड़ी है मुझे विश्वास है VAE की महजवानी में ये COP 28 समीट सभलता की नई उचाई पर पहुँचेगी मैं मेरे ब्रदर His Highness सिख महमद बिन जायट और सहीट राक्षंग के सेकेटरी जनरल रियेक्सलिंसी घुट्रेज को मुझे ये विशे सम्मान देने के लिए विशे इस रुप से आभार व्यक्त करता हूँ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद Thank you